Hi friends, welcome to my channel. चलो बनाते हैं tea time के लिए बहुत ही टेस्टी का टेस्टी सा snacks. इस बरसात के मौसम में बहुत ही टेस्टी लगता है। सुबह के चाय के साथ खाना चाहें या शाम की चाय के साथ बहुत ही टेस्टी बनता है। जिसके लिए हमने एक कच्चा कटहल लिया है। कच्चे कटहल को छोटे छोटे पीसेस में पहले कट कर लेंगे। छिलका सहित हमने कट कर लिया। आप चाहें तो छिलका भी हटा सकते हैं। छिलका निकालना थोड़ी मेहनत लगती है, इसलिए पहले इसको उबाल के इसके बाद छिलके इसके हटाएँगे। एक गिलास यहाँ पर मैंने पानी ऐड कर दिया है। कम से कम दो से तीन सीटियाँ आने तक अच्छे से इसको उबाल लेंगे हम। गैस का फ्लेम हाई करके दो से तीन सीटियाँ आने तक उबाल करके एक साइड में इसे ठंडा होने के लिए पहले रख देंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने चने की दाल लिया। चने की दाल को हमने रात भर के लिए भिगो के रखी है। अब दो से तीन घंटे के लिए भिगो के रख सकते हैं। अच्छे से फूल गया है। थोड़ी सी हरी धनिया लिया है मैंने, थोड़े से लहसुन, एक कटे हुए प्याज लिया मैंने, बारीक कटा हुआ प्याज लिया है। उसके साथ यहाँ पे उबला हुआ जो हमने कटहल उबाल के रखा था वो लिया है। उसके छिलके हम ऊपर से चम्मच से ऊपर के पीसेस को निकालेंगे और साइड के नीचे के छिलके को हटा देंगे हम कटहल के। उसके मैंने ग्राइंडर जार लिया है। कटहल को, उबले हुए कटहल को डाल करके और चने की दाल हमने यहाँ साथ में डाल करके इसको ग्राइंड करना है। आप चाहें चने की दाल को अलग अलग भी ग्राइंड कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा हमें इसे महीन भी नहीं पीसना है, हल्का ही पीसना है। साथ थोड़ा सा यहाँ पे लहसुन लिया है। लहसुन के साथ यहाँ पे एक टीस्पून काली मिर्च लिया है। एक छोटा चम्मच हमने काली मिर्च का डाल दिया और दो से तीन यहाँ पे मैंने लौंग के डाल दिए हैं। मसाले की क्वांटिटी भी आप अपने हिसाब से थोड़ा कम या अधिक कर सकते हैं। साथ में एक टीस्पून यहाँ पे एक चम्मच, छोटा चम्मच हमने जीरा के भी डाल दिया है। बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी बनता है ये। घर में कोई मेहमान आ जाए तो भी आप इसे बना के खिला सकते हैं। बहुत ही अलग से बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। साथ में सारी चीज़ों को डाल के हमें पानी इसमें नहीं ऐड करना है। धीरे एक से दो बार चलाते हुए इसको अच्छे से थोड़ा दरदरा ही है, इसको पीस लेना है। उसके बाद मैंने एक बाउल लिया है, एक कटोरी में से इसको निकाल लेना है सारी चीज़ों को कटहल के। उसके इसमें मसाला हम ऐड करेंगे। मसालों के लिए मैंने एक टीस्पून यहाँ पे छोटा चम्मच यहाँ पे चिली फ्लेक डाल दिया। आप लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हो या हरी मिर्ची भी डाल सकते हो। उसके साथ यहाँ पे थोड़े से मैंने नमक डाल दिए। नमक भी आप स्वाद के अनुसार कम या अधिक कर सकते हैं।
उसका एक कटे हुए प्याज हमने लिया है, वो भी इसमें डाल देंगे। बारीक काट लिया था छोटे छोटे पीसेस में। और फ्रेश धनिया हमने लिया, वो भी डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से हम यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। उसके हाथों से हम थोड़ा सा इसको चपटा जैसे लोई बनाते हैं ना, लोई जैसा इसको चपटा ऐसा हाथों से कर लेंगे। या मैंने आइसक्रीम की स्टिक ली है और आइसक्रीम पे स्टिक पे हम इसको बीच में स्टिक डाल करके चारों तरफ़ से अच्छे से कवर कर लेंगे। आप चाहें तो स्टिक की जगह पेंसिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पेंसिल को बीच में डाल करके और फिर हम सेब लंबा या कोई भी सेब आप इसे बना सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पे सारे स्टिक्स हमारे कबाब स्टिक बन के तैयार हो गए हैं। इसको हम एक साइड में रख देंगे। इसके खाने के लिए साथ में हम चटनी बनाते हैं। चटनी के लिए यहाँ पे मैंने फ्रेश हरी धनिया लिया है, दो से तीन यहाँ पे लहसुन की कलियाँ ली है, थोड़े से नींबू है, थोड़े से अदरक लिया है, एक हरी मिर्ची ली है। और मिर्ची का भी स्वाद अपने हिसाब से कम या अधिक कर सकते हैं। चटनी बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही अलग तरीके की चटनी है। ग्राइंडर जार लिया, ग्राइंडर जार में हरी धनिया को हम डाल देंगे और दो से तीन हमने जो लहसुन के लिए लिए वो भी डाल देंगे और साथ में एक ही मैंने अदरक का लिया वो भी डाल देंगे। और थोड़े से यहाँ पे सूखे पुदीने हैं वो डाल दिया, फ्रेश पुदीना भी डाल सकते हैं। मेरे पास सूखे पुदीने थे तो मैंने सूखे पुदीने डाल दिए। कहीं कहीं पुदीना सूख जाता है तो आप स्टोर सुखा करके स्टोर करके रख सकते हैं। और साथ में यहाँ पे नमक डाल दिए, नमक भी अपने हिसाब से स्वाद अनुसार कम या अधिक कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पे जीरा का डाल दिया, एक टीस्पून मैंने जीरा भी डाल दिया। एक हरी मिर्ची डाल दी है, यहाँ नींबू का रस डाल दिया। सारी चीज़ों को हम ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के लिए कि काफ़ी देर तक ये हरा बना रहा है चटनी हमारी, जिसके लिए यहाँ पे हम कुछ बर्फ़ के टुकड़े भी डालेंगे। अब इस टेक्निक से बनाएंगे चटनी आपकी काफ़ी देर तक हरी बनी रहेगी। दो से तीन यहाँ पे मैंने।
बर्फ़ के टुकड़े डाल दिए, उसको हम ग्राइंड कर लेंगे। पानी हम इसमें ऐड नहीं करना है, बर्फ़ के टुकड़े डालें, आराम से पिस जाते हैं। अब देख सकते हैं चटनी काफ़ी हरी बनी हुई है और काफ़ी देर हरी बनी रहेगी। उसके साथ यहाँ पे हम साइड में चटनी हमारी तैयार हो गई है। फिर हम कढ़ाई लिए, कढ़ाई में तेल ला के अच्छे से गर्म कर लिया है। एक एक करके सारे स्टिक कबाब को डाल के हम डीप फ्राई कर लेंगे उलट पुलट के, और थोड़ा गैस का फ्लेम लो कर देंगे कि अच्छे से अंदर से भी सिक जाए। आप देख सकते हैं दोनों तरफ कलर चेंज हो गया है। हमारा टेस्टी से कबाब बन के तैयार होकर बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। सुबह की चाय के साथ खाना चाहें या शाम की चाय के साथ, इस बरसात के मौसम में तो और भी अच्छे लगते हैं, गर्म गर्म पकौड़े मिल जाए, कबाब मिल जाए, बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरह सारे कबाब को हम डाल करके स्टिक कबाब को डाल के डीप फ्राई कर लेंगे। उम्मीद करते हैं कि दोस्तों आपकी मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करना, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.